हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में।
आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Mumbai ka famous street food pao bhaji ki recipe. Pav bhaji जब भी हम कभी घर में बनाते हैं तो हमें लगता है कि जो हमारी भाजी है उसका कलर एकदम मार्केट जैसा नहीं आ पाया है। और जो हम स्ट्रीट्स पे खाते हैं ना भाजी, उसमें एक अलग तरह की खुशबू और एक फ्लेवर आ रहा होता है। वो खुशबू और फ्लेवर उस भाजी में कैसे आता है जो हम घर में बनाते हैं तो नहीं आ पाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ वो सारे टिप्स और ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ जिससे आपकी जो पाव भाजी है ना वो बिल्कुल मार्केट जैसी बनेगी। आप मेरी बताई हुई इस रेसिपी से पाव भाजी बनाएंगे तो आपकी पाव भाजी एकदम मार्केट जैसी बनेगी और आपको बहुत पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर कर दें।
तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो मैंने यहाँ पे गैस पे एक प्रेशर कुकर रख दिया है जिसमें हम अपनी वेजिटेबल्स को बॉईल करेंगे। जब प्रेशर कुकर गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच के जितना तेल। यहाँ पे रिफाइंड तेल यूज़ कर रही हूँ, अभी हमें यहाँ पे बटर का यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे रिफाइंड तेल का ही यूज़ करें सब्जी को बॉईल करने के लिए। जब तेल अभी अच्छे से गर्म हो रहा है तो मैंने यहाँ पे कोई सब्जियाँ ले ली हैं। मैंने यहाँ पे लिया है दो आलू, जिसे मैंने छील के अच्छे से धो के काट लिया है। एक छोटे साइज़ की फूल गोभी ली थी मैंने, जिसके इस तरह से फूल निकाल लिए हैं। दो गाजर लिए हैं मैंने, जिसको इस तरह से काट लिया है छील के। एक चुकंदर ली थी, जिसको मैंने थोड़ा सा इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। छोटी सी साइज़ की चुकंदर थी एकदम, उसको भी मैंने आधा लिया है। दो टमाटर ले लिए हैं मैंने, जिसको धो के अच्छे से काट के ले लिया है मैंने यहाँ पे। अब आप सोचेंगे कि पाव भाजी में चुकंदर तो डलता नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स आप इस तरह से दो तीन छोटे टुकड़े चुकंदर के अगर पाव भाजी में डालेंगे ना, उसी से आपको कोई एक्स्ट्रा कलर मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके पाव भाजी का कलर बिल्कुल मार्केट जैसा आ जाएगा। तब हम यहाँ पे तेल गर्म हो गया है तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जब जीरा तेल में अच्छे से चटक जाएगा तब हम इसमें ये जो सब्जियाँ हैं वो सारी ऐड कर देंगे। अगर आप ताज़े मटर यूज़ कर रहे हैं तो अभी आप ताज़े मटर को भी इसी समय डाल दें। एक कप के जितना आप हरा मटर ले सकते हैं। और कुकर में डालने के बाद सब्जियों को दो से तीन मिनट के लिए हम इसी तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा हमें यहाँ पे फ्राई नहीं करना है, बस दो से तीन मिनट हम फ्राई करेंगे। उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो चम्मच भर के मैं यहाँ पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ। आप सोचेंगे कि यहाँ पे मैं पाव भाजी का मसाला क्यों डाल रही हूँ, लेकिन फ्रेंड्स आप एक बार इस तरह से ये पाव भाजी का मसाला यहाँ पे डाल के देखें, इससे जो आपके भाजी में फ्लेवर आएगा ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आएगा और भाजी जो है आपकी बिल्कुल एकदम मार्केट जैसी बनेगी। अगर आपने इस तरह से कभी नहीं बनाया है ना तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। नमक और पाव भाजी का मसाला डालने के बाद एक मिनट के लिए यहाँ पे मैंने लो टू मीडियम फ्लेम पे सब्जियों को और इस तरह से भून लिया है, ये देखिए, जिससे कि जो मसाला हमने डाला है ना वो तेल में अच्छे से फ्राई हो जाएगा और भाजी का जो मसाला है ना उसका सारा फ्लेवर तेल में बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो यहाँ पे सब्जियाँ भुन गई हैं, अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ कप पानी डाला है। पानी आपको सिर्फ लेवल तक का ही डालना है, बस जिसमें सारी सब्जियाँ अच्छे से डूब जाएँ। ज़्यादा पानी अभी आपको इसमें नहीं ऐड करना है।
अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसमें चार सीटी आ जाने तक इसको हम प्रेशर कुक कर लेंगे। और चार सीटी आ जाने के बाद प्रेशर कुकर को हम अपने आप ठंडा होने देंगे, उससे पहले नहीं खोलेंगे। जब तक हम इसके लिए भाजी के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं तो एक बड़ी कढ़ाई लेनी है आपको इसके लिए। जैसे हमने देखा होगा स्ट्रीट फूड जो हम खाते हैं उसमें बड़ा सा तवा होता है, लेकिन घर में हमारे पास बड़ा सा तवा नहीं होता है तो आप एक बड़ी सी कढ़ाई ले लें। उसमें हम डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून के जितना मक्खन। फ्रेंड्स, ये जो pao bhaji होती है ना, मक्खन के बिना ये अधूरी होती है। साथ ही हम इसमें एक टेबल स्पून के जितना तेल डाल देंगे, जिससे कि हमारा मक्खन जो है जलेगा नहीं। जब मक्खन अच्छे से पिघल जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे दो प्याज यहाँ पे मैंने बारीक काट के ले लिए हैं। अब हमें प्याज को यहाँ पे तब तक पका लेना है जब तक प्याज अच्छे से गल नहीं जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज ब्राउन नहीं हुए हैं, लेकिन अच्छे से गल चुके हैं। इसी स्टेज पे मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक शिमला मिर्च, जिसको मैंने बारीक काट के ले लिया है। इस समय आपको जो भी सब्ज़ी लेनी है ना, वो बारीक कटी हुई लेंगे। तो जितनी बारीक कटी हुई आप सब्ज़ी लेंगे, भाजी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। शिमला मिर्च को भी हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाती है। दोनों चीज़ों को हमें यहाँ पे अच्छे से गलाना है, प्याज को भी और शिमला मिर्च को भी। बस ध्यान रहे कि ये जलना नहीं चाहिए तो फ्लेम को आप लो टू मीडियम रखेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून के जितना अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने दो तीन कलियाँ लहसुन और एक इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है। इस तरह अगर आप कद्दूकस करके लेंगे ना, उसका टेस्ट और खुशबू दोनों ही बहुत अच्छे लगते हैं भाजी में। लेकिन आप चाहें तो जो रेडीमेड जिंजर गार्लिक पेस्ट आता है ना, वो भी ले सकते हैं। अब अदरक और लहसुन डालने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके साथ साथ हमारी प्याज और शिमला मिर्च भी और अच्छे से फ्राई हो जाएगी और और अच्छे से गल जाएगी। क्यों इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ सूखे मसाले। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जिससे भाजी में बहुत अच्छा कलर आता है। और दो टेबल स्पून भर के मैं डाल रही हूँ यहाँ पे pao bhaji मसाला। आप किसी भी अच्छे ब्रांड का pao bhaji मसाला यूज़ कर सकते हैं। अब इन सूखे मसालों को लो फ्लेम पे कुछ सेकंड के लिए इस तरह से फ्राई करेंगे और उसके बाद इसमें आधे कप के जितना पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने से क्या होगा कि सब्जियाँ अच्छे से गल भी जाएंगी और हमने जो मसाला डाला है वो जलेगा भी नहीं और बहुत अच्छे से भून जाएगा। लो फ्लेम पे अब इस मसाले को तब तक भून लेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट नहीं हो जाता है। जब तक हमने जो प्रेशर कुकर में सब्जियां उबाली थी उसको भी देख लेते हैं। उसमें चार सीटी आ गई थी, मैंने गैस को बंद कर दिया था और यहाँ पे अब ये जो प्रेशर कुकर है ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, तो हम इसको खोल लेंगे। ये देखिए सारा प्रेशर रिलीज़ हो चुका है, अब हम इसको खोल लेंगे और ये देखिए आप देख सकते हैं सारी सब्जियां बहुत अच्छे से गल गई हैं और हमने जो चुकंदर डाला है ना बीट रूट, उसको डालने की वजह से इसका कलर भी बहुत ही ज़्यादा शानदार आया है। अब एक मैशर की हेल्प से हम इन सारी सब्जियों को अच्छे से मैश कर लेंगे। आपको इन सब्जियों को यहीं प्रेशर कुकर में ही मैश करना है। ये देखिए इस तरह से। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप कोई भी ग्लास या कटोरी या किसी भी हैवी चीज़ से इस तरह से इसको मैश कर लें।
और ये देखिए, देख सकते हैं आप कलर कितना शानदार आया है हमारी भाजी का। सिर्फ एक से दो टुकड़े हमने इसमें चुकंदर के डाले हैं और आप देख सकते हैं भाजी का कलर कितना अच्छा आया है। अब हमें इसमें कोई भी ऊपर से आर्टिफिशियल कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और साथ साथ जो बीट रूट होता है ना, वो हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से मैश कर लिया है और यहाँ पे ये जो भाजी के लिए हमने मसाला तैयार किया था वो भी देखिए बढ़िया से तैयार हो चुका है। सारी सब्जियाँ इसमें बहुत अच्छे से गल गई हैं। तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक सीक्रेट चीज़ जो कि है शेज़वान चटनी। यहाँ पे मैं एक टेबल स्पून भर के ये शेज़वान चटनी डाल रही हूँ। आपने कभी अगर स्ट्रीट्स पे खाई है मुंबई में तो आप देखेंगे कि उसमें एक लहसुन का फ्लेवर आता है, वो यही चटनी डालने से आता है। अगर आपके पास शेज़वान चटनी नहीं है तो आप घर में लहसुन और लाल मिर्च की चटनी बना लें और वो इसमें ऐड करें। उसमें ऐड करने से इसका टेस्ट जो है ना वो दुगना बढ़ जाता है और फ्लेवर एकदम आपको मार्केट जैसा आएगा। तो यहाँ पे ये जो भाजी है वो मैंने इसमें ऐड कर दी है। थोड़ा सा कुकर में पानी डाल के जिस सब्ज़ी में उबाला था थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे, एक से डेढ़ कप के जितना, या फिर आपको भाजी को जितना गाढ़ा या फिर पतला रखना है आप उसमें उतना पानी डाल सकते हैं। एक कप के जितना मैं यहाँ फ्रोज़न मटर डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप उन्हें बाकी सब्जियों के साथ ही उबाल लें। जब हमने आलू मटर, आलू गोभी उबाला है ना, तभी आप उसमें मटर भी उबाल लें। लेकिन मैंने यहाँ फ्रोज़न वाले यूज़ कर रहे हैं इसलिए मैं यहाँ पे इसी स्टेज पे इसको डाल रही हूँ। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको खड़ी पाव भाजी पसंद है, मतलब भाजी में हल्के हल्के सी जो सब्जी के चंक्स आते हैं वो पसंद है, तो आप इसको इसी तरह से मिक्स कर लें, इसको और मैश ना करें। लेकिन अगर आपको एकदम मार्केट जैसी, जैसे मार्केट में मिलती है ना वो भाजी एकदम पेस्ट जैसी लगती है, एकदम सिल्की स्मूथ टाइप की, अगर आपको वैसी भाजी पसंद है तो आप इस तरह से यहाँ पे कढ़ाई में डालने के बाद भाजी को इस तरह से और मैश कर लें। तो उससे क्या होगा, जो हमारे प्याज, शिमला मिर्च और अब जो ऊपर से मटर डाले हैं ना, वो सारी चीज़ें भी और अच्छे से एकदम मैश हो जाएगी। तो ये आपकी चॉइस है, अगर आपको हल्की हल्की सी सब्ज़ी का क्रंच इसमें पसंद है तो आप इसे ज़्यादा मैश ना करें। लेकिन अगर आपको एकदम मार्केट जैसी सिल्की स्मूथ भाजी चाहिए ना, बिल्कुल पेस्ट जैसी, तब आप इसको इस तरह से यहाँ पे एक बार और अच्छे से मैश कर लें, जिससे कि सारी चीज़ें एकदम अच्छे से मैश हो जाएगी और हमारी भाजी एकदम सिल्की स्मूथ टाइप की हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे देखिए सारी सब्जियों को थोड़ा सा और मैश कर लिया है। वैसे मुझे तो थोड़ी सी क्रंची वाली ही भाजी पसंद है जिसमें थोड़े सब्ज़ी के चंक्स आते हैं। अब अच्छे से एक बार हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कलर भाजी का कितना शानदार आया है। लग रहा है ना एकदम मार्केट जैसी भाजी का कलर। फ्रेंड्स, इसी स्टेज पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें। तो यहाँ पे ये हमारी भाजी बनके तैयार हो गई है और मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको लगता है कि पानी थोड़ा सा कम हो रहा है और और भाजी थोड़ी सी ज़्यादा सूखी है तो आप इसमें ऊपर से थोड़ा सा गर्म पानी मिला सकते हैं। जितनी भी गर्म भाजी आपको पतली रखनी है आप उसी हिसाब से इसमें पानी मिला लें। और अगर ठंडी होने के बाद ये भाजी और गाढ़ी हो जाएगी तब आपको क्या करना है कि एक कढ़ाई में आपको बटर लेना है। बटर में थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डालें, मिक्स कर दें और थोड़ा सा पानी डाल के उसको पहले उबाल लें और उसके बाद ये गाढ़ी हुई हुई भाजी इसमें डाल दें तो आपकी भाजी पहले की जैसी एकदम पतली और एकदम फ्रेश हो जाएगी।
अब इस भाजी को और एकदम चटपटा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू। तो एक टेबल स्पून के जितना नींबू हम इसमें डाल देंगे। साथ ही थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे और अच्छे से इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी एकदम मार्केट जैसी भाजी बनके तैयार हो चुकी है। देख सकते हैं आप, इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। एकदम सिल्की स्मूथ हमारी ये भाजी बनके तैयार हुई है। और आप देख सकते हैं कलर भी एकदम इसका भाजी जैसा आया है। तो जो सारी बातें मैंने आपको इस वीडियो में बताई हैं, वो सारी बातें फॉलो करके अगर आप इस तरह से भाजी बनाएंगे तो आपकी भाजी एकदम मार्केट जैसी बनेगी, वही टेस्ट और एकदम वही खुशबू आएगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि जो मार्केट वाले होते हैं ना, वो पाव को कैसे सेकते हैं। तो उसके लिए एक तवा गरम कर लें। उनके पास तो बड़ा सा तवा होता है तो उस पर वो इस तरह से बटर लगा देते हैं। बटर डालने के बाद थोड़ी सी धनिया की पत्ती इस पर इस तरह से लगा देंगे। और अब इस बटर में हम क्या करेंगे, पाव को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। एकदम तवे को गर्म रखना है जिससे कि जो पाव है ना बहुत अच्छे से एकदम दोनों तरफ से क्रिस्पी हो जाएगा। ये देखिए, हल्के हल्के हाथ से इसको दबा, ऊपर से भी थोड़ा सा इस तरह से बटर लगा देंगे दोनों तरफ से, जिससे कि हमारे जो पाव हैं वो दोनों तरफ से एकदम अच्छे से सिकेंगे। जब जो पाव होते हैं ना वो एकदम क्रंची सिके हुए होते हैं ना, तो भाजी खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से क्रंची पाव ये देख सकते हैं आप, कितना अच्छा कलर आ गया है पाव पे और ये एकदम दोनों तरफ से बहुत अच्छे से क्रंची हो चुके हैं। तो बस इसी स्टेज पे हम इसको निकाल लेंगे। अब मैं आपको एक दूसरा तरीका भी बताती हूँ कि वो भाजी वाले किस तरह से पाव सेकते हैं। थोड़ा सा तवे पे हम इस तरह से बटर डालेंगे और हमने जो भाजी।